अगाकुंड प्रखंड अंतरगत शिवली बाड़ी पूर्प पंचायत अंसार मोहला निवासी आइना बावरी के मिट्टी के घर का चार दिवारी बीती रात हुई बारिश में भरभरा कर गिर गया जिसे उसके घर में रखा खाद्य सामगरी चावल, आटा, सबजी, टीवी वपंखा सारा सामान दपकर खराब हो गया घटना की सूचना गुरुवार की सुभा मुखिया तनवीर आलम को मिलते ही वे पीडित परिवार से मिलकर धानधस बंधाया कहा की यह परिवार यहां करीब 100 वर्षों से निवास कर रहा है बरतन बासन धोकर अपना एवम अपने परिवार का भरन पोशन कर रही है इसके दो बेती एवम एक बेटा है बेटा विकलांग होने के कारण जायदा कुछ नहीं कर पाता है बताया कि सरकारी जमीन पर बसे रहने के कारण प्रधान मंत्री आवास योजना से भी यह परिवार बंचित रहा है इस बार भूमिहीन की सूची में डाल कर इनका प्रधान मंत्री आवास दिलवाने के भरपूर प्रयास करूँगा इनको सूची में क्यों डाला गिया है इनको सूची में डालने के निवह जमीन है और सरकार को चाहिए रेष्टी मंत्रीत एक तरह बोलते हैं कि भूमे हैं इनों को भूमी देंगा है फिर यह कहां पेच पाश रही है इन लोग तो बहुत कोशिज किया है क्योंकि नत्रे खाता की जमीन को आते लोग पास एग्जिमेंट को कर दिया है लेकिन हम लोग जब मुख्या और प्रतिनिधी सीयो वगरा के पज़ाते हैं तो उन लोग कहते हैं कि इस पेपर में इन लोग इंद्रावास्त नहीं होगा क्योंकि इसका तो करेटेरिया से बाहर हो लेकिन गरीवी रेखा से नीचे लोग बुजर बसकर इनको तो होना चाह कि आएसे लोगों को अत्काल में जो है मने इसका वैस्ता किया जाए गिर गिर गिरा रात को नो बजे यहां कॉन था यहां पर इच्छे लड़की एक लड़का और हम लोग तीनों था सास बेटा बहु लोग सब कोई था सब कोई खाना खा रहा था अब जैसे गिरा ना साइके लुकिन सब दाथ लिया था चुला उला सब दग गिया अब खाना भी ठीक से नहीं खाने से कर लेड़की तो दबा गिया था उसको टांट उनके मिक्या ला उस्ता हुआ था अब लोग पक्का मकान नहीं है ना पक्का मकान नहीं है क्या वज़ा है कि पक्का मकान नहीं है हम लोग गरी बाद में इतना पैसा कहां से मिलेगा हम लोग दूसरा को घर में काम करते हैं तो अब जाते हम लोग रोजी रोटी चलता है तो कहां तो हम लोग भर बनाएगा आ बहुते दिखिए आप लोग क्या क्या नुफ्सान गया है आप तैंगे पांखा था था फिर फाने कोची समय था फिर वरतानुर्तन सब था जो बरतन था सब सब चाहिए क्या नाम हुआ रूपका हमको नाम आईना बारू